Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with assessment of learning unit second. Unit second के अंदर हम कई videos पहले भी देख चुके हैं, जिसके अंदर हमने कई टॉपिक्स को क्लियर किया है यूनिट सेकंड में, और अब हम पढ़ने वाले हैं Assessment of learning का नेक्स्ट टॉपिक। जैसा कि हमने लास्ट टॉपिक में पढ़ा था कि जो वैलिडिटी और रिलायबिलिटी होती है उसके अंदर क्या रिलेशन होता है आपस में, वो किस तरीके से रिलेट करती है, तो इस चीज़ के बारे में हमने पढ़ा था। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज हम स्टार्ट करेंगे Tools of evaluation, मतलब किसी भी टेस्ट को इवेलुएट करने के लिए कैसे, किस तरीके के उपकरणों की ज़रूरत होती है, कैसे टूल्स की ज़रूरत होती है। मतलब अगर आप कोई भी टेस्ट ले रहे हैं बच्चे का या कोई भी एग्ज़ाम हो रहा है तो उसको इवेलुएट करने के लिए, उसको मूल्यांकित करने के लिए किस किस तरीके की क्वांटिटिव टूल्स की ज़रूरत होती है। तो इसके अंदर हम देखेंगे सबसे पहले टूल्स हमारे हैं, जैसा कि सबसे पहला टूल है हमारा रिटन एग्जाम। तो रिटन एग्जाम क्या है, रिटन एग्जाम किस किस टाइप के होते हैं, हम इसके बारे में सबसे पहले देखेंगे। सबसे पहला है हमारा रिटन एग्जाम के अंदर लिखित परीक्षा, जिसमें है लिखित परीक्षा मुख्यतः दो प्रकार की होती है। मतलब जो लिखित परीक्षा होती है, रिटन एग्जाम होता है, वो दो तरीके का होता है, टू टाइप्स का होता है, निबंधात्मक और वस्तुनिष्ठ परीक्षा। यानी कि एक जो निबंध के हिसाब से मतलब लॉन्ग क्वेश्चंस में लिया जाता है, एक वस्तुनिष्ठ होता है जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होता है। तो इसके अंदर आपके दो टाइप्स हैं, जिसमें है निबंधात्मक परीक्षा के अंतर्गत जो आपकी निबंधात्मक परीक्षा होती है, ऐसे टाइप क्वेश्चंस की परीक्षा होती है, उसमें दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। उसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, दो प्रकार के, जिसमें लघु उत्तरीय होते हैं मतलब लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, और दीर्घ उत्तरीय होते हैं। एक लघु उत्तरीय होते हैं जिसमें छोटे क्वेश्चंस होते हैं, दीर्घ उत्तरीय मतलब लॉन्ग क्वेश्चंस वाले होते हैं। इसी प्रकार वस्तुनिष्ठ परीक्षा दो प्रकार की होती है, शिक्षक निर्मित और प्रमाणिक परीक्षा। तो ये दो प्रकार की परीक्षाएं होती हैं, निबंधात्मक वाले में भी और वास्तुनिष्ठ वाले में भी, यानी कि ऑब्जेक्टिव्स वाले में भी और ऐसे टाइप वाले में भी। आगे हम देखेंगे निबंधात्मक परीक्षण क्या है, यानी कि एसे टाइप टेस्ट क्या है, कैसे होता है। वह परीक्षण जिसमें, मतलब ऐसा टेस्ट जिसमें निबंधात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जिनका उत्तर भी निबंधात्मक रूप में दिया जाता है, मतलब एक तरीके से लॉन्ग क्वेश्चंस के रूप में दिया जाता है, उन्हें निबंधात्मक परीक्षण कहते हैं। चीन में निगम निबंधात्मक जो यानी कि ऐसे टाइप क्वेश्चंस हैं, परीक्षण का उपयोग ईसा के ईसा से लगभग 200 वर्ष पूर्व किया गया था उस समय पर, मतलब उससे पहले भी था ये, ईसा के 200 वर्ष पूर्व भी था ये निबंधात्मक वाला जो आपका परीक्षण है। क्योंकि इन परीक्षाओं का उपयोग प्राचीन काल से चलता आ रहा है, इसलिए कुछ विद्वान इसे प्राचीन प्राणी प्रणाली परीक्षा यानी कि ओल्ड सिस्टम ऑफ टेस्ट भी कहते हैं।
आगे हम देखेंगे निबंधात्मक प्रश्नों के प्रकार, यानी कि इसमें कौन कौन से टाइप्स हैं। तो फर्स्ट है हमारा व्याख्यान यानी कि एक्सप्लेनेटरी, सेकंड है वर्णनात्मक यानी कि डिस्क्रिप्टिव, थर्ड है हमारा विवेचनात्मक यानी कि डिस्कशन, फोर्थ है हमारा तुलनात्मक यानी कि कंपैरिजन, और फिफ्थ है हमारा आलोचनात्मक यानी कि क्रिटिसिज्म। तो ये पांच टाइप के आपके क्वेश्चंस होते हैं। जैसा कि आपने अपने एग्जाम्स में देखा ही होगा कि ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं कि डिस्कस कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए, डिस, डिस्क्रिप्शन डिस्क्राइब कीजिए, या इसमें और उसमें कंपैरिजन करिए, तुलना कीजिए, या फिर क्रिटिसाइज करिए किसी भी चीज़ को। तो इसी टाइप के आपके क्वेश्चंस आते होंगे और आपने देखा भी होगा। आगे हम देखेंगे निबंधात्मक उपलब्धि परीक्षणों के गुण व विशेषता यानी कि characteristics and advantages of essay type achievement test, यानी कि जो एसे टाइप के अचीवमेंट टेस्ट होते हैं उसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है और क्या क्या एडवांटेज है। तो पहला है हमारा इसके अंदर निबंधात्मक प्रश्नों से छात्रों के ज्ञान, रुचि एवं अभिवृत्ति का मापन किया जाता है। सेकंड है हमारा इसमें निबंधात्मक परीक्षणों यानी कि ऐसे टाइप टेस्ट जो होते हैं उसमें छात्रों की लेखन शैली का मूल्यांकन आसानी से किया जाता है। आगे है इसके अंदर थर्ड जिसमें है निबंधात्मक परीक्षणों की सहायता से छात्रों की तर्क शक्ति का सफलतापूर्वक मूल्यांकन किया जाता है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर निबंधात्मक परीक्षणों के द्वारा परीक्षार्थियों के स्वतंत्र चिंतन को सफलतापूर्वक मूल्यांकन किया जाता है। उसके बाद फिफ्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों की सहायता से छात्रों की सृजनात्मकता मतलब उनमें क्रिएटिविटी का सफलतापूर्वक मूल्यांकन किया जाता है। ये पांच कैरेक्टरिस्टिक्स थे एसे टाइप अचीवमेंट टेस्ट के। आगे हम देखेंगे निबंधात्मक परीक्षणों के दोष यानी कि demerits of essay type test. तो इसमें एसे टाइप टेस्ट के जो डीमेरिट्स हैं वो क्या हैं, जिसमें फर्स्ट है हमारा निबंधात्मक परीक्षणों के निबंधात्मक परीक्षणों में प्रतिनिधित्व का गुण कम पाया जाता है। सेकंड है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों में छात्रों को परीक्षा निपुणता का लाभ मिलता है। थर्ड है हमारा इसके अंदर ये परीक्षण चांस फैक्टर पर निर्भर होता है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर ये परीक्षण छात्रों को रटने के लिए बाध्य करते हैं। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों में कम एकरूपता पाई जाती है। सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर ये परीक्षण साधन ना होकर साध्य हो जाते हैं। और सेवन्थ है हमारा इसके अंदर ये परीक्षण अनैतिकता को प्रोत्साहन देते हैं। आगे हम देखेंगे वस्तुनिष्ठ परीक्षण यानी कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट क्या होता है। तो अभी तक हमने जो निबंधात्मक यानी कि ऐसे टाइप क्वेश्चंस देखे, अब इसी के अंदर हम ऑब्जेक्टिव टेस्ट देखेंगे यानी कि वस्तुनिष्ठ परीक्षण। तो निबंधात्मक परीक्षणों के दोषों को दूर करने की दृष्टि से वस्तुनिष्ठ परीक्षण का निर्माण किया गया। वस्तुनिष्ठ परीक्षण 20वीं शताब्दी में अमेरिका की देन है, मतलब ये 20वीं शताब्दी की परीक्षा का एक उस समय पर ही स्टार्ट हुआ था। इन्हें नवीन परीक्षण कहा जाता है, मतलब ये छोटे रूप में होते हैं। इन परीक्षणों में सम्मिलित प्रश्नों के उत्तर निश्चित होने और मूल्यांकन विधि निश्चित होने के कारण ये परीक्षण वस्तुनिष्ठ कहे जाते हैं।
आगे हम देखेंगे इसके अंदर वास्तुनिष्ठ परीक्षण के दोष यानी कि limitations of objective type questions. तो पहले इसमें दोष देखेंगे, फिर इसके जो जो गुण है, कैरेक्टरिस्टिक्स है वो देखेंगे। तो गुण दोष क्या है इसके अंदर? पहला है वास्तुनिष्ठ परीक्षणों में नकल की अधिक संभावना पाई जाती है। जैसा कि आपको पता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में नकल की ज़्यादा संभावना होती है। सेकंड है वास्तुनिष्ठ परीक्षणों द्वारा मूल रूप से ज्ञान पक्ष का मापन किया जाता है। थर्ड है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों में अनुमान की संभावनाएं होती हैं। फोर्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों के प्रयोग से अध्यापक के कार्य का बोझ बढ़ जाता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों के द्वारा स्मरण शक्ति का मापन किया जाता है। और सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों का कोई भी नैदानिक महत्व नहीं होता। आगे देखेंगे हम इसके अंदर वास्तुनिष्ठ परीक्षणों के गुण यानी कि characteristics of objective type test, यानी कि इसके क्या क्या गुण हैं। अभी हमने लिमिटेशंस देखे थे, अब हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। तो फर्स्ट है हमारा इसके अंदर वास्तुनिष्ठ परीक्षण में फलांक अधिक वास्तुनिष्ठ होते हैं। सेकंड है हमारा इसके अंदर वास्तुनिष्ठ परीक्षण में व्यापकता का गुण विद्यमान होता है। थर्ड है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों में व्यक्तिगत पक्षपात की कम संभावना पाई जाती है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों की रचना में कम व्यय होता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों की विश्वसनीयता बहुत अधिक होती है। और सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर इन परीक्षणों की वैधता उच्च पाई जाती है। सेवन्थ है हमारा इसके अंदर परीक्षणों में छात्रों को रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती, यानी कि ये हमारे वास्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट के कैरेक्टरिस्टिक थे। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको ऐसे टाइप क्वेश्चंस और जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है इन दोनों में डिफरेंस पता चल गया होगा कि ये रिटन एग्जाम में किस तरीके से इन दोनों का, इन दोनों टूल्स का यूज़ करके सारे टेस्ट वगैरह लिए जाते हैं। So friends thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें and please press the bell icon for other notifications. Thank you so much.